नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आइए स्टार्ट करते हैं आज का एक बहुत प्यारा सा सेशन। आज के सेशन में जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि मेंस का एग्जाम आने वाला है, प्री खत्म होने वाला है। पिछले मेंस में एग्जामिनर ने सीरीज के दो ऐसे क्वेश्चन दागे जिनमें वाकई में बहुत दम था और जो दोबारा से भी रिपीट हो सकते हैं। हम सीरीज को हल्के में लेके जाते हैं पर ऐसे क्वेश्चन मेंस में आए हुए हैं। आज के सेशन में मैं यही बवाल क्वेश्चन रखने वाला हूं सीरीज के। पहला क्वेश्चन ये है 2021 मेंस, अगला क्वेश्चन ये है 2021 मेंस। केवल दो क्वेश्चन और दोनों में बात है। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है ये आपके सामने। पहली 20 अंक संख्या पदों का योग क्या होगा इसके अंदर। सबसे पहले मैं इसे केयरफुली अगर ऑब्जर्व करता हूं, ये इससे एक बड़ा, ये इससे एक बड़ा, ये इससे एक बड़ा, ये इससे एक बड़ा, ऐसे ही चलता रहेगा। कहां तक चलेगा? अगर देखा जाए तो लास्ट तक चलेगा। एक से शुरू हुआ है और 20 टर्म है तो 20-21 तक चलने वाला है ये। ठीक है, कहां तक चलने वाला है? 20-21 तक। इसका सम निकालना है मेरे को। ठीक, अब एक सीरीज इसमें ये बनती है जो वन अपॉन वाली होती है, वो तो बहुत आसान हो जाती है। इसमें तो हम कर लेते हैं कि one upon first term minus one upon last term, इससे आंसर आ जाता है। ठीक है, जब नीचे का अंतर ऊपर होता है तो यहां क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा केयरफुली। अगर मैं ऑब्जर्व करता हूं तो ये n है, ये n प्लस वन है, यानी मेरी सीरीज कुछ इस तरीके की फॉर्मेशन की बनी है। ये फॉर्मेशन पहचानना पड़ेगा पहले, एक n है तो दूसरा n प्लस वन है। ठीक है, ध्यान से देखिए। अब मैं ये देखता हूं, अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं तो ये n स्क्वायर प्लस n की सीरीज बनेगी। यानी ये जो सीरीज बनी है इसमें दो सीरीज हैं, एक n वाली एक n स्क्वायर वाली। और n की वैल्यू कितनी है? n की वैल्यू 20 है। तो यानी एक तो मैं इसके अंदर फॉर्मूला लगा दूंगा n into N plus one बटा टू। ठीक है, एक मैं इसके अंदर लगाऊंगा n स्क्वायर वाली में। n स्क्वायर वाली का फॉर्मूला क्या होता है? 1 से लेके 20 स्क्वायर तक करना है आपको। ठीक है, ये 1 से लेके 20 तक ऐड करना है, ये 1 से लेके 20 के स्क्वायर तक ऐड करना है। ठीक है, तो फॉर्मूला होता है n n plus one two N plus one बटा सिक्स, ये हो जाता है। ठीक है, अब काटते हैं, 2 से काटते हैं 10 आएगा, 2 से काटते हैं 3, 3 से काटते हैं 7 आ जाएगा। तो 7 चौक 28 हो गया, 287 हो गया, 2870 हो गया।
इसे ऐड करता हूं तो 210 हो गया। तो 210 अगर आप इसमें ऐड करेंगे 3080, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपने स्टार्टिंग में इसमें ये चीज ऑब्जर्व कर ली तो, तो ये क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा, अन्यथा ये क्वेश्चन इतनी आराम से होने वाला नहीं है। ठीक है, तो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन दोबारा से एग्जाम में आपके रिपीट हो सकता है। अगले क्वेश्चन पर आएंगे। अगला क्वेश्चन ये, ये बहुत ही ज्यादा तगड़ा क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा। देखिए क्या कह रहा है, दी गई श्रृंखलाओं S1 और S2 के मध्य सभी उभयनिष्ठ पदों का योग क्या होगा, यानी जो कॉमन टर्म्स होंगी इन दोनों के बीच में उनका योग निकालना है। थोड़ा सा बात समझिएगा, अगर मैं इसका अंतर देखूं तो सात सात का अंतर आ रहा है, ठीक है, इसका अंतर देखता हूं तो चार चार का अंतर आ रहा है, दो नौ सोलह तेईस फिर तीस, सात ग्यारह पंद्रह उन्नीस फिर तेईस, तो तेईस ऐसी टर्म है जो कॉमन है दोनों में। पहली ऐसी टर्म जो दोनों में कॉमन आएगी वो है तेईस। ठीक है, तो तेईस मैं लिख देता हूं यहां पर, ये तेईस आ गया, ये पहली टर्म हो गई। ठीक है, अब आगे वाली जो सीरीज बनने वाली है ये एपी में है, ये एपी में है, तो वो एपी में ही बनने वाली है, परंतु अगली टर्म जब मैं निकालना चाहूंगा, अगली टर्म कब आएगी, अब देखिए ध्यान से ऑब्जर्व करिएगा, इसमें अंतर है सात का, इसमें अंतर है चार का, तो सात और चार का एलसीएम लीजिए यानी अट्ठाईस, यानी अट्ठाईस के गैप पे अगला नंबर ऐसा होगा जब ये चार बार सेटल होके जाएगा, ये सात बार सेटल होके जाएगा और वो अगला नंबर हो जाएगा। ठीक है, यानी जब अट्ठाईस मैंने एलसीएम लिया, यानी अट्ठाईस का जब इंक्रीमेंट होगा तो सात चार बार बढ़ेगा, चार सात बार बढ़ेगा, तो अगली टर्म जो पहली कॉमन आएगी वो ये आएगी इसके बाद। तो मैं कॉमन डिफरेंस लेता हूं, डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी एट आ जाएगी। यानी मेरे को एक एपी सीरीज मिलने वाली है जिसके अंदर पहली टर्म तेईस है, ये इस तरीके से चलेगी और अंतर आ रहा है अट्ठाईस का। ठीक है, अब मेन बात है अट्ठाईस के डिफरेंस के साथ मेरे को कहां तक पहुंचना है, छह सौ बत्तीस तक, सात सौ तैंतालीस तक नहीं, क्योंकि जो कॉमन है उसका योग निकालना है, तो कॉमन वही होगा जो कम संख्या के अंदर होगा, यानी छह सौ बत्तीस। अब मैं देखता हूं अट्ठाईस को किससे गुणा करूं कि छह सौ बत्तीस के करीब पहुंच जाऊं। अट्ठाईस को अगर मैं बाईस से गुणा करता हूं, अट्ठाईस दूनी छप्पन, पांच सौ साठ और छप्पन यानी छह सौ सोलह, यानी इसका मतलब ये है कि इसके अंदर छह सौ सोलह जुड़ के आखिरी टर्म बननी चाहिए, पर ये तो छह सौ उनतालीस हो गई। ठीक है, पर मेरे को चाहिए छह सौ बत्तीस तक, तो यानी बाईस गुना नहीं कर पाऊंगा मैं, मैं 21 गुना करता हूं, 21 इंटू अट्ठाईस, तो अट्ठाईस दूनी छप्पन, पाँच सौ साठ और अट्ठाईस पाँच सौ अट्ठासी, यानी पहली टर्म अगर तेईस थी इसमें पाँच सौ अट्ठासी और जोड़ूंगा, ठीक है, तो 611 मेरी आखिरी टर्म हो जाएगी। पहले केस में मैं गलत था, 616 मैंने लिया, पर 616 जब मैंने इसके अंदर जोड़ा तो आखिर में छह सौ उनतालीस आ गया। मैं तो 632 तक ही जाना चाहता हूं, लेकिन तो इसका मतलब है मेरे को एक नंबर कम लेना पड़ेगा। अट्ठाईस इंटू इक्कीस करूंगा, पाँच सौ अट्ठासी का गैप होगा, 23 जोड़ेंगे 611 आखिरी टर्म आ जाएगी। अब यहां से लेके यहां तक कितनी टर्म होंगी, देखिए अट्ठाईस इंटू इक्कीस करने पर, यानी 21 टर्म तो यही हो गई और एक ये हो गई 22 टर्म स्टार्टिंग वाली, क्योंकि ये तो हमने गैप कैलकुलेट किया है अट्ठाईस इंटू इक्कीस, ठीक है, तो 21 तो गैप आ गए, इसका मतलब है टर्म्स कितनी हो गई, 22 हो गई। भाई दो पेड़ के बीच एक गैप होता है, तीन पेड़ के बीच दो गैप होते हैं, यानी जितने गैप होते हैं उनसे एक नंबर ज्यादा टोटल पेड़ हो जाते हैं। तो अगर 21 गैप है इसका मतलब है नंबर कितने हो जाएंगे, 22 हो जाएंगे। तो N upon two A plus L, छह सौ ग्यारह प्लस तेईस छह सौ चौंतीस, दो से काटता हूं ग्यारह बारी में जाएगा। आखिरी संख्या 4 देखकर मैं आंसर मार्क कर दूंगा, डी ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारा आज का सेशन। दो बहुत जबरदस्त क्वेश्चन थे सीरीज के ऊपर, ये अगर आपने पहले किए होंगे तो दोबारा से आप पेपर में कर पाएंगे, अन्यथा आप नहीं कर पाएंगे। वाकई में बवाल क्वेश्चन थे। तो सेशन अच्छा लगा हो तो दिल से लाइक करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा, जिससे और भी ऐसे चुटपुट चुटपुट कॉन्सेप्ट जो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो मैं लगातार लाता रहूं। जय हिंद।